हेलो दोस्तों, आज हम पढ़ेंगे पृथ्वी की गतियों में पार्ट तीन और पार्ट थ्री। इसमें हम आपको बताएंगे पृथ्वी का अक्ष क्या होता है, पृथ्वी का अक्ष किसे कहते हैं और हम इसको कैसे पहचानेंगे। चलिए तो शुरू करते हैं। पृथ्वी का अक्ष यानी पृथ्वी की axis बिंदु क्या होते हैं, पहले इसको हम एक बार पढ़ लेंगे और फिर हम इसको इस फिगर के द्वारा, इस मॉडल के द्वारा समझेंगे। ठीक है, पृथ्वी का अक्ष एक काल्पनिक रेखा है। जैसा कि आपको पता है, मानते हैं ये हमारी पृथ्वी है, इस पे कहीं भी किसी भी प्रकार की कोई भी रेखा खिंची हुई नहीं दिखेगी। ये सिर्फ एक कल्पना मात्र है जिसके सहायता से हम आसानी से हम भूगोल का अध्ययन करते हैं। ये बात हम आपको कई बार बता चुके हैं, मगर हम इसलिए दोबारा बताते हैं ताकि जो हमारे नए व्यूवर्स हैं उनको समझने में आसानी हो। तो दोस्तों हम शुरू करते हैं। पृथ्वी का अक्ष एक काल्पनिक रेखा है जो दोनों ध्रुवों से होकर जाती है, जो दोनों ध्रुवों से होकर जाती है, काल्पनिक रेखा है, ठीक है, या जाता है। पृथ्वी का अक्ष एक काल्पनिक रेखा है जो कहीं भी दिखेगा नहीं हमको, मगर हम उसको मान लेते हैं। जो दोनों ध्रुवों से, ध्रुव कितने होते हैं? दो बताए, उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव, ठीक है, दोनों ध्रुवों से होकर जाता है, ठीक है, या जाती है। पृथ्वी इसी अक्ष के परिता, पृथ्वी इसी अक्ष के परिता क्या करती है? मोशन करती है, गति करती है, रोटेट करती है, क्या होती है? घूमती है। इसी अक्ष के परिता घूर्णन करती है। पृथ्वी का अक्ष उसके कक्षा तल पर, पृथ्वी का अक्ष उसके कक्षा तल पर बने लंब से, यानी लंबवत, ठीक है ना, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल, इसको क्या बोलते हैं? ये लंबवत है, झुका है। पृथ्वी का जो अक्ष है पृथ्वी के कक्षा तल से उसके लंब से कितना है? साढ़े तेईस डिग्री झुका है। दूसरे शब्दों में पृथ्वी का अक्ष पृथ्वी के, ठीक है, कक्षा तल यानी पृथ्वी जिस मार्ग पे गति करती है, पृथ्वी जिस मार्ग पे गति करती है, परिक्रमा करती है, उसको पृथ्वी का कक्षा तल हम कहते हैं। इसको हम पार्ट टू पे बता चुके हैं, अभी हम यहाँ आपको समझा देंगे। पृथ्वी के कक्षा तल से साढ़े छाछठ डिग्री का कोण बनाता है या बनाती है। इस झुकाव को पृथ्वी के अक्ष का, इस झुकाव को पृथ्वी के अक्ष का झुकाव कहते हैं। इंग्लिश में से हम टिल्टेशन कहते हैं। इस अक्ष के उत्तरी सिरे पर, इस अक्ष के उत्तरी सिरे पर उत्तरी ध्रुव और इस अक्ष के दक्षिणी सिरे पर दक्षिणी ध्रुव होता है। कैसे, अब हम जानेंगे विद फिगर। एक बार इसको फिर से समझिए।
क्या कह रहे हैं? पृथ्वी का अक्ष एक काल्पनिक रेखा है, यानी हमने कल्पना कर ली है, मान लिया कि ये पृथ्वी का अक्ष है, ठीक है, कल्पना कर ली है। कैसे, अभी हम बताएंगे। जो दोनों ध्रुवों से होकर जाता है या जाती है, उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव से होकर जाता है। पृथ्वी इसी अक्ष के परिता, पृथ्वी इसी अक्ष के परिता, अपने अक्ष के परिता क्या होती है, अपनी कक्षा में गति कर रही होती है, ठीक है ना, घूर्णन करती है। पृथ्वी का अक्ष उसके कक्षा तल पर बने लंब से, ठीक है, साढ़े तेईस डिग्री झुका हुआ है। अब यहाँ हम बात कर लेते हैं, पहले हम साइड में एक समझाते हैं। मान लिया कि ये हमारी एक पृथ्वी है और उसका कक्षा तल क्या है, ये इसका कक्षा तल है, ठीक है, जिस मार्ग पे, जिस पथ पे वो क्या करती है, गति करती है, ये इसका कक्षा तल है, इसे हम ऑर्बिट कहते हैं, ठीक है। और ये हमारी अर्थ है, इसको हमने ऐसे खींच दिया, ये पूरा क्या है, इसका कक्षा तल है। अब बात समझ में आएगी आपको। क्या कहा गया है, पृथ्वी का अक्ष उसके कक्षा तल पर बने लंब से, ये है हमारी पृथ्वी और ये इसका हमने कक्षा तल मान लिया, ये क्या है, कक्षा तल है, कक्षा तल। आप देखते रहिएगा, आपको देखते देखते सब समझ में आ जाएगा, ठीक है। क्या बोल रहे हैं, पृथ्वी का अक्ष उसके कक्षा तल पर बने लंब से, लंब यानी जानते हैं क्या है, जब हम किसी पे, किसी भी रेखा पे जब हम लंब डालते हैं उसको हम बोलते हैं 90 डिग्री। लंब हमारा कितने का होता है, 90 अंश का। दूसरी बात, पहले पॉइंट में हमने बात की ए और बी की, रेखा ए बी पे हमने लंब डाला कितना, ये सी है। बहुत अच्छे से समझ में आएगा आपको। रेखा हमने एक पहले हमने वृत्त बनाया, यानी इसको हमने पृथ्वी मान ली और पृथ्वी से बिंदु ए और बिंदु बी पे एक रेखा खींची जिसको हमने पृथ्वी का कक्षा तल मान लिया। इस कक्षा तल से हमने क्या किया, एक लंब खींच दिया। तो यही बता रहे हैं कि पृथ्वी का अक्ष उसके कक्षा तल पर बने, कक्षा तल है ये, उस पे बने, कक्षा तल पर बने लंब से कितने, साढ़े तेईस डिग्री झुका है, साढ़े तेईस डिग्री झुका है। अब ये देखिए, अगर हम इसका आधा कर दें, नब्बे का आधा कितना हो जाएगा, पैंतालीस। मगर हमको क्या करना है, पैंतालीस भी नहीं लिखना है, हमें कितना लेना है, साढ़े तेईस डिग्री झुका हुआ है। तो हमने मान लिया कि ये साढ़े तेईस डिग्री है।
ये जो रेड वाली लाइन है इसको समझिए, यह है पृथ्वी का अक्ष। अब बात आपको पूरी समझ में आएगी। पृथ्वी का अक्ष यानी पृथ्वी की axis. फिर इसको एक बार हम रिपीट करेंगे, आपको पूरा समझ में आ जाएगा। इन्होंने बताया कि पृथ्वी का अक्ष, ये हमने माना ये पृथ्वी का अक्ष, ठीक है ना, यह है पृथ्वी का अक्ष। पृथ्वी का अक्ष उसके कक्षा तल पर बने, उसके कक्षा तल पर बने, ये पृथ्वी का कक्षा तल यानी उसके परिक्रमा करने का पथ है, रास्ता है, जिसे हम कक्षा तल कहते हैं, ठीक है। उसके कक्षा तल पर बने लंब से साढ़े तेईस डिग्री झुका है, तो हमने साढ़े तेईस डिग्री इसको क्या कर लिया, झुका लिया। ये हो गया पृथ्वी का अक्ष झुका है। दूसरे शब्दों में पृथ्वी का अक्ष पृथ्वी के कक्षा तल से, पृथ्वी का ये जो अक्ष है, पृथ्वी का अक्ष पृथ्वी के कक्षा तल से, ये पृथ्वी की कक्षा तल है ना, ये पृथ्वी की कक्षा तल, ये कितना बना रहा है, साढ़े छाछठ डिग्री का कोण बनाता है या साढ़े छाछठ डिग्री का कोण बनाता है, ठीक है, या बनाती है। तो इसका ये कोण यहां से लेके यहां तक कितना होगा, साढ़े छाछठ डिग्री का कोण बनाता है। और यह वाला इसका कोण कितना था दोस्तों, इसका ये कोण जो था ये था साढ़े तेईस डिग्री का, तेईस सही एक बटे दो डिग्री का एक कोण था। बात आपके समझ में आ रही होगी, ठीक है। या तो ये कहें कि पृथ्वी का जो कक्षा तल है, पृथ्वी की जो पृथ्वी का अक्ष है वो पृथ्वी के कक्षा तल से जो लंब है उससे कितना साढ़े तेईस डिग्री का कोण बनाता है, या फिर कहें पृथ्वी का जो अक्ष है पृथ्वी के कक्षा तल से साढ़े छाछठ डिग्री क्या है, झुका है, साढ़े छाछठ डिग्री की ओर कोण पर ये झुका है। दोनों बात समझ में आई। इस झुकाव को हम क्या कहते हैं, पृथ्वी का झुकाव कहते हैं। उस झुकाव को हम क्या कहते हैं, पृथ्वी का झुकाव कहते हैं। हम जानते हैं पृथ्वी जो है, जो सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाती है तो वो बिल्कुल सीधे लंबवत नहीं होती है, बल्कि वो उसका जो है अपने ध्रुव, अपने अक्ष पर कितने डिग्री अंश झुकी है, साढ़े तेईस डिग्री झुकी होती है और मोशन कर रही होती है, क्या होती है, गति कर रही होती है। और इसी झुकाव को हम क्या कहते हैं, इस झुकाव को हम पृथ्वी के अक्ष का झुकाव कहते हैं, इंग्लिश में से हम टिल्टेशन कहते हैं। इस झुकाव के उत्तरी सिरे पर उत्तरी ध्रुव है, उत्तरी सिरे पर हम क्या मानते हैं, ये उत्तरी ध्रुव है। और इसके दक्षिणी सिरे पर क्या है, दक्षिणी ध्रुव है।
समझ लीजिएगा, अगर आपको नहीं भी वहां से दिख रहा है तो मान लीजिएगा ये मैंने ये जो नीचे वाली लाइन इधर आ गई है, ये इसका दक्षिणी ध्रुव है, दक्षिणी ध्रुव कहते हैं। तो ये हमारा क्या हो गया, पृथ्वी का अक्ष। अब बात समझ में आई, पृथ्वी का अक्ष किसे कहते हैं? जिस अक्ष पे पृथ्वी साढ़े तेईस डिग्री अंश झुकी होती है अपने कक्षा तल से। पृथ्वी जो है अपने कक्षा तल से, ये पृथ्वी का क्या है, कक्षा तल है, ये जो हमने आपको बनाया हुआ है। और इसी के चारों ओर पृथ्वी क्या कर रही होती है, गति कर रही होती है, कभी यहाँ तो कभी इधर, फिर इधर और फिर इधर। अपने कक्षा तल पर ही तो पृथ्वी गति करती है। जैसे कि हम अपने मार्ग पे ही तो जाते हैं, कहीं भी किसी मार्केट में जाते हैं तो कैसे जाते हैं, एक रास्ता होता है जाने का, तो ये भी क्या करती है, अपने रास्ते से ही गति करती है, ठीक है। और गति करती है तो सूर्य के चारों तरफ जब ये गति करती है तो कितने अंश का कोण बनाती है, इसका झुकाव कितना होता है। मान लीजिए अगर हम ये सीधे खड़े हैं तो ये हमारा झुकाव कितना है, हम लंबवत हैं बिल्कुल। और अगर हम थोड़ा सा इधर झुक जाएं या फिर इधर झुक जाएं तो हम लंबवत नहीं रहेंगे, तो उसको हम क्या करेंगे, उसको हम बोलेंगे उसका झुकाव, तो हमारा कोण जो है वो हमारा कोण बदल जाएगा, ठीक है। तो क्या हो गया, ये अपने कक्षा तल पर बने लंब से साढ़े तेईस डिग्री क्या झुकी है, और ये साढ़े तेईस डिग्री झुका हुआ ये इसका अक्ष है। या हम इसको दूसरे शब्दों में इन्होंने बताया ऐसे कहें कि पृथ्वी अपने कक्षा तल से, ठीक है, पृथ्वी अपने कक्षा तल से साढ़े छाछठ डिग्री का कोण बनाती है, साढ़े छाछठ डिग्री का कोण बनाती है, झुकते हुए क्या होती है, चलती है, सीधी गति नहीं करती है। ये अपने कक्षा तल से क्या कर रही है, साढ़े तेईस डिग्री झुकी हुई चल रही है। अब कैसे झुकी है देखिए, अब क्या हम बताते हैं इसमें। ये रहा, यह है पृथ्वी की भूमध्य रेखा, पृथ्वी के बीचों बीच से जा रही है, ठीक है। कौन सी है, भूमध्य रेखा। जीरो डिग्री अक्षांश भी इसको हम कहते हैं। क्या कहते हैं, जीरो डिग्री अक्षांश। और ठीक इसके ऊपर वाली जो रेखा है, अलग कलर में बनाते हैं ताकि आपके समझ में आए, ये कौन सी रेखा है, साढ़े तेईस डिग्री अक्षांश पे जो ये रेखा चली गई है इसको हम बोलते हैं कर्क रेखा। और साढ़े तेईस डिग्री दक्षिण की तरफ जो रेखा चली गई है ये क्या होती है, ये होती है मकर रेखा।
ठीक है, तो देखिए क्या है, हमारी पृथ्वी क्या है, साढ़े तेईस डिग्री झुकी हुई है। ठीक है, पता चल रहा है ना कि झुकी है, पहले तो पता नहीं चल रहा था क्योंकि वो एक सर्किल थी, अब पता चल रहा है जब हमने रेखाएं खींची तो ये हमें तिरछी दिखाई दे रही हैं, यानी ये जो है साढ़े तेईस डिग्री अपने अक्ष पर पृथ्वी जो है झुकी है। कहाँ से झुकी है? अपने कक्षा तल पर। ठीक है, और अपने कक्षा तल से कितने का कोण बनाती है? साढ़े छाछठ डिग्री का कोण बनाती है। और इसी कोण को हम क्या कहते हैं? पृथ्वी के झुकाव को हम टिल्टेशन कहते हैं। ठीक है, और ये जो अक्ष है इसे हम बोलते हैं पृथ्वी का अक्ष। इतनी बात आपको समझ में आ रही होगी। एक बार हम इसकी थ्योरी फिर से समझ लेते हैं ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। पृथ्वी का अक्ष एक काल्पनिक रेखा है, कोई वास्तविक रेखा नहीं खींची हुई है। ये तो हमने अपने जानकारी के लिए आसानी से सुविधा हो जाए अध्ययन करने के लिए, इसलिए हमने वो रेखाओं को बना रखा है। ठीक है, पृथ्वी का अक्ष एक काल्पनिक रेखा है जो दोनों ध्रुवों से, यानी उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव, जो दोनों ध्रुवों से होकर क्या होता है, जाता है, गुजरती है। ठीक है, पृथ्वी इसी अक्ष के परिता, पृथ्वी इस अक्ष के परिता क्या होता है, घूमता है। पृथ्वी इसी अक्ष के परिता क्या करती है, ये गति करती है। कैसे गति कर रही है? इस तरह से गति कर रही है, पश्चिम से पूर्व की ओर गति कर रही है। ठीक है, ये है हमारी पूर्व डायरेक्शन और ये हमारी पश्चिम है, पश्चिम दिशा है। बात समझ में आ गई है आपको? तो क्या हुआ, पृथ्वी का अक्ष उसके कक्षा तल पर बने लंब से, बने लंब से साढ़े तेईस डिग्री क्या है ना, झुका है। कक्षा तल इसका ये नीली वाली रेखा है। ठीक है, और इसके ऊपर जो बने लंब है इससे साढ़े तेईस डिग्री झुका हुआ है, इसका अक्ष है। ठीक है ना, झुका है। दूसरे शब्दों में अगर हम कहें तो पृथ्वी का अक्ष यानी पृथ्वी का अक्ष पृथ्वी के कक्षा तल से साढ़े छाछठ डिग्री का क्या बनाता है, कोण बनाती है। ठीक है, और इस झुकाव को हम क्या कहते हैं, पृथ्वी का झुकाव कहते हैं, इंग्लिश में टिल्टेशन कहते हैं। इस अक्ष के उत्तर के सिरे पर उत्तरी ध्रुव है और दक्षिण के सिरे पर दक्षिणी ध्रुव है। ठीक है, क्या मुश्किल था, बहुत ही आसान था समझना। तो दोस्तों यहाँ तक बने रहने के लिए आपका बहुत धन्यवाद, और हमारे वीडियो को आप ज़रूर अपने किसी एक दोस्त को शेयर करें और सब्सक्राइब ज़रूर कर लें अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। बहुत आसान तरीके से आपको समझने में और पढ़ने में हेल्प मिलेगी। धन्यवाद।